जब से Rohit Sharma team India के फुल टाइम कैप्टन बने हैं, तब से team India को एक भी मैच में हार नहीं मिली है। team India एक के बाद एक मुकाबले और एक के बाद एक सीरीज लगातार जीत रही है। लेकिन अब Rohit Sharma की चुनौतियां बढ़ने वाली है। जी हां, अब team India को रेड बॉल क्रिकेट खेलनी है, यानी कि टेस्ट क्रिकेट खेलना है और यहां पर भी अब Rohit Sharma ही टीम की कप्तानी करेंगे। लेकिन जिस तरीके से व्हाइट बॉल क्रिकेट में Rohit Sharma ने टीम के गैप्स को भरा, उसी तरीके से Rohit Sharma अब टेस्ट क्रिकेट में भी team India के गैप्स को भरना चाहते हैं। अगर आप देखें तो इस सीजन में भारतीय क्रिकेट टीम को सिर्फ तीन टेस्ट मैच खेलने हैं। श्रीलंका के खिलाफ सीरीज में दो टेस्ट मैच और इसके बाद इंग्लैंड के खिलाफ एक टेस्ट मैच खेलना है। और यहां पर आप कुछ सीनियर प्लेयर्स को टीम में नहीं देखेंगे। अजिंक्य रहाणे हो या चेतेश्वर पुजारा, वो इस टेस्ट सीरीज में नजर नहीं आएंगे। ऐसे में जो मिडिल ऑर्डर का एक गैप टेस्ट क्रिकेट में बन रहा है, उस गैप को Rohit Sharma को भरना होगा। साथ ही रणनीति में भी बदलाव करने होंगे, क्योंकि अगर व्हाइट बॉल की बात करें तो 50 ओवर और 20 ओवर्स क्रिकेट में तो Rohit की रणनीति सटीक बैठी, लेकिन अब पांच दिन के टेस्ट मैच में भी Rohit को रणनीतियों पर काम करना होगा। कोच राहुल द्रविड़ के साथ टी ट्वेंटी क्रिकेट और वनडे क्रिकेट में बहुत अच्छे से जो रणनीतियां team India ने बनाई थी उसे Rohit Sharma ने इंप्लीमेंट किया, लेकिन पांच दिन के टेस्ट मैच में रणनीतियां बहुत जल्दी बदलती है। हर सेशन को जीतना यहां पर जरूरी होता है और Rohit Sharma चाहेंगे कि श्रीलंका के खिलाफ पहले Mohali और फिर बेंगलुरु में भी जीत के साथ ही उनकी कप्तानी, टेस्ट कप्तानी का आगाज हो। लेकिन ये इतना आसान नहीं होने वाला। आसान इसलिए नहीं होने वाला क्योंकि कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्हें Rohit Sharma को टीम में जगह देनी होगी। एग्जाम्पल के तौर पर, उदाहरण के तौर पर अगर आप देखें तो शुभमन गिल, मयंक अग्रवाल और Rohit Sharma. team India के पास इस वक्त टेस्ट टीम में तीन ओपनर हैं, लेकिन वो कौन से खिलाड़ी होंगे जो ओपनिंग करेंगे? अगर टीम मैनेजमेंट की सोच देखें और सिलेक्टर्स की सोच देखें तो शुभमन गिल को नंबर तीन पर खिलाया जा सकता है, जिस पोजीशन पर चेतेश्वर पुजारा खेला करते थे। चार नंबर पर virat kohli ही खेलेंगे और ओपनिंग के लिए Rohit Sharma और मयंक अग्रवाल ही आएंगे। इसके अलावा अगर मिडिल ऑर्डर की बात करें तो श्रेयस अय्यर को हो सकता है कि Mohali Test में जगह ना मिले और वो स्टैंड बाई प्लेयर ही बनकर रहे। हनुमा विहारी एक ऐसे खिलाड़ी जो लगातार स्क्वाड में तो आ रहे थे लेकिन उनको जगह नहीं मिल पा रही थी, लेकिन Rohit Sharma की कप्तानी में हनुमा विहारी भी छह नंबर पर बल्लेबाजी कर सकते हैं। तो वही पांच नंबर की बात करें तो पांच नंबर पर ऋषभ पंत team India के विकेट कीपर बल्लेबाज अपनी बल्लेबाजी करते हुए, विस्फोटक बल्लेबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। लेकिन अगर पूरे दौरे की बात करें और Rohit Sharma की कप्तानी पर खास तौर पर नजर डालें तो व्हाइट बॉल क्रिकेट में तो उन्होंने बहुत अच्छा किया, लेकिन अब उनका असली टेस्ट शुरू होगा। असली टेस्ट इसलिए क्योंकि रेड बॉल क्रिकेट में हर दिन रणनीति बदलनी होगी, हर सेशन रणनीति बदलनी होगी और जो ज़्यादा सेशन जीतेगा उसे ही टेस्ट मैच में जीत मिलेगी। और Rohit की कप्तानी का असली टेस्ट भी रेड बॉल फॉर्मेट में ही होगा। इसलिए Rohit Sharma के लिए ये जो बड़ा टेस्ट आ रहा है सामने, उस पर उन्हें कुछ खास काम भी करने होंगे। उम्मीद यही करते हैं कि श्रीलंका के खिलाफ Rohit Sharma की कप्तानी में team india पहले Mohali और फिर बेंगलुरु, जहां पर डे नाइट टेस्ट मैच खेला जाना है, वहां पर भी फतह हासिल करे और वाइट बॉल के बाद रेड बॉल फॉर्मेट में भी Rohit Sharma क्लीन स्वीप करने में कामयाब हो।
देखो देखो वो आ गया।
पकड़ो कैच, जीतो मैच, ये तो हर कोई जानता है, लेकिन क्रिकेट की हर खबर हम आपको बताते हैं India TV cricket YouTube channel पर। Subscribe करें, बेल आइकन दबाएं और जुड़े रहें India TV cricket YouTube channel के साथ।